देशाचे पंतप्रधान मानानिया नरेंद्र मोधीजी आणि देशाचे पहले सहकार मंत्री श्री अमित भाई शाहा यंचे मी मना पासना आभार मानतो कि त्यानी दिरेला शब्द पालत मागिल 35 वर्षा पासना साखर उद्ध्योगा वर जे इंकम टैक्स संकट होत ते पूर पने दूर करत आज त्या संदरबातलों नोटिफिकेशन हे जारी केला है या संदरबात मन्य राउसेप पाटिल दानवे हर्षवर्धन जी पाटिल बादाकुरुष्ण विखे पाटिल मी स्वता हा आणि महाराष्ट्रातले अनेक साखर उद्ध्योगातले दिग्ज नेते आमी माननिय अमित्भाईशा येनना भिटलो आणि त्यानना ही लक्षात आणून दिलो ओत गेले पस्तिस वर्ष शेत करेला जैने जास्त पैशे दिले अशा साखर कारखानेन वर त्या ठीकाणी इंकम टेक्स्टी टांगती तलवार ही लटक लेली है आणि 9,000 कोटी सुली शेत करेला अधिक्चे पैशे दिले अबद्दल कारखाने करने त्यते जो एक प्रकारचा अन्या है आणि त्याच्वई माननिय अमित्भाईशा येननी आमाला सांगित लोत कि ये चावर सरकार निर्णे करेल आणि अतीशे तड़का फडकी हा निर्णे या ठीकाण गेणयात आला यामोए साखर कारखान दारीला मूठा फाइदा होनारे वर्षानू वर्षाचा ये जाके डिमांड सायत त्या रद्द होनारे आले विशेश्ता शेत करेला अधिक्चा पैसा देड़ेच्या संदरबाद निश्चित पड़े एक प्रकारचा बहुत दया या सगैन से अतीशे मना पसना आभार मंद मैं आधरनिय प्रधान मंतरी जी का बहुत-बहुत आभार वेक्त करना चाहता हूं और साथ में भारत के पहले सहकारिता मंतरी अमित भाई शाह जी का भी बहुत-बहुत आभार वेक्त करना चाहता हूं कि पिछले 35 सा पड़ता था और कई केसेस पेंडिंग थी 9000 करोण का बकाया चीनी मिलो पर इसलिए निकाला गया था कि उन्होंने किसानों को ज़ादा मुनाफ़ा दिया ऐसे सारे ये जो निर्णे थे इसको रद्ध करने का नोटिफिकेशन आज केंद्र सरकार ने निकाला है हम लोग पिछले समय माननिय सहकारिता मंतरी के पास महाराश के सभी शुगर उद्ध्योग के दिगजों को लेकर गये थे और उस समय माननिय सहकारिता मंतरी अमित भाई शाजी ने ये अश्वासन दिया था कि इस प्रकार का निर्णे लिया जाएगा 35 साल से जो चीज नहीं हो पाई थी उसको इस समय मोधी सरकार ने किया है मैं माननिय मोधी जी का और अमित भाई का और वित्नमंतरी महोद्या का भी बहुत-बहुत आभार विक्त करता हूँ